किसान साथियों, मैं आपका अपना डॉक्टर रवि जैनी, खेत से किसान तक agriculture related Facebook यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। वीडियो जानकारी अच्छी लगे, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ, हर किसान भाई तक पहुंचाएँ। आज हम बात करने वाले हैं मूंग की फसल के ऊपर। जो मूंग के अंदर सबसे बड़ी समस्या क्या है कि पीलापन थोड़ा थोड़ा हल्का दिखाई देता है किसान भाइयों को। और दो नंबर पर क्या है, ये पौधे सूखने की समस्या, ये फंगस रूपी जो है बीच बीच में पौधे सूखते हैं, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं और इसका उपाय क्या है, भाई कई किसान भाई घबराते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये पूरे बीघे के अंदर आपको ये दस बारह पौधे मिलेंगे। कोई थोड़ी या तो दीमक की शिकायत होगी, दीमक होगी जड़ों के अंदर, या थोड़ी फंगस शिकायत होगी। तो आप इससे घबराएँ ना, कोई ज़रूरत नहीं है इसे घबराने की। जब आप हेरू लगा रहे हैं, इसके अंदर हेरू लगा हुआ है पहले, अब ऊपर आगे बरसात दोबारा हेरू लगा रहे हैं तो ये मिट्टी का वाष्पीकरण से खुल जाएगा। इसके कारण ये फंगस रूपी बीमारी कम दिखाई देगी, नहीं मिलेगी आपके खेत के अंदर। और दो नंबर जो पीलापन है, ये पीलापन हल्का फुल्का आता है जो ये अपने हर्बिसाइड स्प्रे करते हैं, जिसके कारण स्ट्रेस रहता है। जैसे ये हर्बिसाइड की हुई है, देखो ये तांदला बढ़ रहा है, तो ये हर्बिसाइड करते हैं, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का नए पत्तों के अंदर पीलापन आता है। इसके लिए आप सबसे बढ़िया हर्बिसाइड के साथ थोड़ी हल्की मात्रा में यूरिया भी ला ले, तो यूरिया से क्या होगा, आपके अंदर फसल नहीं रुकेगी तो और, और सबसे बढ़िया अपनी फसल चलती रहे, फसल का चक्कर चलता रहेगा और पीलापन कम दिखाई देगा। और साथ के अंदर अपनी जब वो मूंग के अंदर क्या होता है, कभी अभी हाल फिलहाल के अंदर जैसे मूंग हमारे पच्चीस दिन के बीस दिन के हो चुके हैं, उसके अंदर क्या होता है कि भाई अपने हेरू नहीं लगाते, तो हेरू नहीं लगाते ज़मीन का मूंग वाष्पीकरण नहीं खुलता, जिसके कारण अपने को फंगस रूपी और पीलापन दिखाई देता और स्ट्रेस रूपी अपनी फसल चलती नहीं है। फसल चलाने के लिए सबसे बढ़िया है आप अगर हेरू लगाएंगे जितना एक दो बार उतना ही आपको लेबर के द्वारा कचरा कम खुदाना पड़ेगा और फोलियर स्प्रे हर्बिसाइड की कम करनी पड़ेगी, जिसके कारण हमारी फसल चक्कर चलता रहेगा। और मूंग के अंदर कोई ज़्यादा बड़ी समस्या नहीं है। एक समस्या आती है यहाँ पे दो या तीन उंगल के अंदर मतलब वाइट कलर हो जाता है, रंग बदलता जाता है फसल, और यहाँ पे फंगस आती है। तो उसके लिए सबसे बढ़िया है जब आप बिजाई कर रहे हैं उस टाइम अपने ट्रीटमेंट करके बिजाई करें। और चौथे नंबर की समस्या ये पीलापन, येलो रोस्ट, मतलब इसको अलग अलग प्रकार के नाम दिया जाता है, पीले धब्बे। तो ये बनना, ये एक पौधों के अंदर बनना होता है, इसके कारण कहती है ये फंगस रूपी होता है। ये एक वाइट मच्छर से बनता है एक तो, अगर आपके पत्तों के नीचे आप देखेंगे तो वाइट मच्छर है तो, तो देखो जी वाइट मच्छर के ट्रैक से बनता है, क्योंकि ये क्रॉसिंग सिंबल चलता रहता है। और या फिर आपके सही है तो नॉर्मली रेड और देखो लाल लाल धब्बे बनेंगे इसके अंदर, उसके बाद ये पीला रंग बनेगा। तो आप इसके लिए सबसे बढ़िया है अगर आप जैसे इसको रोकथाम करना चाहते हैं, अभी तो खेत के अंदर एक दो पौधे दिखाई दे रहे हैं, जैसे ज़्यादा पौधे ये दिखाई देने लग जाएँ तो आप इसके लिए ट्रीटमेंट सबसे बढ़िया क्या कर सकते हैं, इसके लिए कार्बन डाइजम मेनकोजेब या मेटालेक्सल प्लस मेनकोजेब या अजोक्स्ट्रोबिन डाइफोनाकोनाजोल, इनमें से तीनों में से कोई भी फंगीसाइड लें, उसके साथ प्लांटोमाइसिन मिलाकर फोलियर स्प्रे कर सकते हैं आप। आपको सत्तर परसेंट तक इसकी रिकवरी मिलेगी, अच्छा रिजल्ट मिलेगा, परिणाम अच्छे मिलेंगे। ये आती है समस्या अगर आपके खेत के अंदर मूंग के अंदर ये भारी तीन ही समस्या आती है जो अभी छोटी स्टेज के अंदर होते हैं मूंग, उसमें ये पीलापन देख कर लोग किसान भाई कहते हैं यार इसमें क्या कर सकते हैं, इसमें ये समस्या आ गई है। अब खेत के अंदर हमें ये तीन या चार पौधे मिले हैं और ये फंगस रूपी पौधे भी तीन या चार मिले हैं, तो इसमें ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आप फसल के अंदर फोलियर स्प्रे करनी है तो या फंगस रूपी जो भी नीचे से फंगस आई है उसका भी कंट्रोल करेगा और सिस्टम और कॉन्टैक्ट बेस में दोनों में इसमें घुसकर मारेगा। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये आप देख सकते हैं। ये हल्का फुल्का ऐसा आपको दिखाई देता है कलर, तो इसमें ना घबराएं। ये आपके एक बीघे के अंदर कम से कम पाँच या सात पौधे दिखाई देंगे, दस पौधे। तो अगर ये दस पौधे दिखाई दे रहे हैं जब तो उखाड़ दें। अगर ये ज़्यादा दिखाई दे रहा है, एरिया बढ़ रहा है इसका, भाई आप अपने खेत में देख रहे हैं और एरिया मूंग के अंदर बढ़ रहा है, तब आपको फोलियर स्प्रे करनी है इसके साथ। नहीं तो अपने को कोई ज़रूरत नहीं है इसकी फोलियर स्प्रे करने की। हाँ, अभी मूंग की स्टेज अपनी है जो फोलियर स्प्रे करने वाली नहीं है। और जो अगर आपको दिखाई दे ये पत्ते जैसे छान दिए हैं मूंग के, छोटे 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 बारीकियों से पत्ते छान दिए हैं, तो वहाँ पे सुंडी और अलग की समस्या हो सकती है। तो आप इसके लिए सबसे बढ़िया है आपने लेमडा प्लस इक्टारा का यूज़ करना है। लेमडा प्लस इक्टारा की एक एम एल की एक, एक लीटर पानी की डोज रखनी है, आप उसकी फोलियर स्प्रे कर सकते हैं, या आप रोगर या मोनो या आप प्रोक्लेम की फोलियर स्प्रे कर सकते हैं। तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये समस्या दिखाई देती है तो आप ये ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अभी मूंग के हाल फिलहाल के अंदर मूंग की सभी की कंडीशन अच्छी है, तो मूंग के अंदर अपनी कोई फोलियर स्प्रे करने नहीं जा रहे हैं। हर्बिसाइड की हुई है, तो उसके बाद अगर रिगार्डिंग कोई चलेगा, कोई मच्छर या तेला कुछ होगा तो उसके साथ अपने कॉम्बिनेशन में कोई माइक्रोन्यूट्रिएंट्स करना होगा तो वो कर देंगे। तो आपको ये समस्या दिखाई देती है, जैसे इसके अंदर वाइट कलर जैसे झाग जैसे आ जाते हैं पौधे के अंदर, आपको ये दिखाई दे रहा है, तो ये होता ज़्यादा नमी करके। अगर ज़्यादा फसल को नमी मिल जाए तो ये जो फंगस है ये ऊपर फैल जाती है, इसके अंदर वाइट कलर के जैसे झाग जैसे आ जाएंगे। तो ये ज़्यादा नमी होगी एकदम में फसल के अंदर तो उसमें आएंगे, तो उससे भी ना घबराएं भी यार अपने ये ज़्यादा पौधे सूख रहे हैं, ये एक आधा पौधा दो पौधे सूखेंगे इसके अंदर मूंग के अंदर। तो वीडियो जानकारी अच्छी लगे ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, बेल आइकन दबाएं, हर किसान भाई तक पहुँचाएं। धन्यवाद किसान भाइयों।